Samajwadi party के वरिष्ठ नेता स्वामी प्रसाद मौर्य जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। दो दिन पहले उन्होंने ट्वीट किया था और शंबूक वध की बात कही थी। सर, ये बातें आप जो है कर रहे हैं, लोगों को बड़ा बुरा लगता है। कहते हैं कि अनाप शनाप बयानबाजियां कर रहे हैं आप।
जो लोग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों के आरक्षण के विरोधी हैं, उनको बुरा तो लगेगा ही लगेगा, क्योंकि इस समय अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग का आरक्षण भाजपा सरकार लगातार खत्म करती जा रही है। तो स्वाभाविक रूप से जाति मानसिकता से ग्रसित लोग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों का भला देखना नहीं चाहते, और जब जब उनके हक, हकूक, अधिकार पर हमला होता है तो कुछ जातियों को बड़ी खुशी होती है। और वैसे भी एक ओर भाजपा सरकार दुहाई देती है रामराज की, दूसरी ओर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों के आरक्षण को खत्म कर रही है। क्या मतलब है? रामराज धोखा है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों के आरक्षण को काटा जा रहा है, संविधान प्रदत्त आरक्षण पर डकैती डाली जा रही है। और साथ ही साथ जब कभी भी रामराज था तो कभी शंभू का सिर काटा गया था, कभी एकलव्य का अंगूठा काटा गया था। आज दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों का आरक्षण काटा जा रहा है, तो क्यों किसी को बुरा लग रहा है? क्या किसी ने दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों की चिंता की है क्या? वोट लेने के लिए हिंदू और सत्ता में आने के बाद ये दुश्मन कैसे हो जाते हैं? अगर सत्ता में बने रहने के बाद भी अगर आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को भाजपा हिंदू मानती तो शायद इसके आरक्षण में डकैती नहीं डालती।
बाबा बागेश्वर कह रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र होना चाहिए ये हिंदुस्तान को। इस तरह की बातें भी जो है वो निकल के आई और कई लोग मूक समर्थन भी कर रहे हैं उनकी इस बयानबाजी का।
ऐसा है, हिंदू राष्ट्र का मतलब है जातवाद को बढ़ावा देना, वर्णवाद को बढ़ावा देना। हिंदू राष्ट्र का मतलब ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र में बांटना। आज भारतीय संविधान के मुताबिक सभी समान हैं, सभी बराबर हैं, न कोई ऊंच है, न कोई नीच है, न कोई छोटा है, न कोई बड़ा है, न कोई छूत है, न कोई अछूत है। आज सभी समान हैं। इस व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं। भारतीय संविधान समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक अवधारणा पर आधारित है। जो लोग भारतीय संविधान के विरोधी हैं वो हिंदू राष्ट्र की मांग करते हैं। वो हिंदू राष्ट्र की मांग करके इस देश में आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को फिर से शूद्र कह करके गुलाम बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। ये नहीं होने पाएगा।
कह रहे थे कि राम राज में सब कुछ ठीक था, सबका साथ सबका विकास पे काम हो रहा था, हम लोग भी यही कर रहे हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य बेवजह जो है वो नाराज होते हैं, बरसते रहते हैं, सबका साथ सबका विकास पे काम हो रहा है।
भाई, हाथ कंगन को आरसी क्या?
विज्ञापन सरकार ने जारी किया, चौदह सौ अड़सठ पदों में से तीन सौ छियानवे पद पिछड़े वर्गों के बनते हैं, एक सौ अड़तालीस पद दिखाया है। मतलब सीधे सीधे दो तिहाई आरक्षण केवल विज्ञापन में खत्म कर दिया। परीक्षा होते होते जीरो पे खड़ा कर देंगे। अभी अभी एक सौ इकहत्तर, एक सौ सत्रह पद गोरखपुर विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर नियुक्ति हुई, professor, reader, associate professor, assistant professor, एक सौ सत्रह पद में ग्यारह, एक सौ, एक सौ ग्यारह पद पर सामान्य वर्ग के लोग, मात्र छह पदों पर सभी पिछड़े अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, पिछड़े वर्ग और अल्पसंख्यक सबको समेट दिया गया। यानी नब्बे फीसदी आबादी को छह पद और दस फीसदी आबादी को एक सौ ग्यारह पद, एक सौ सत्रह में से। यही न्याय है, यही रामराज है, यही हिंदू राष्ट्र की कल्पना करने वाले लोगों की सोच है।
तो रामराज अच्छा नहीं था क्या आपकी नज़र में?
मैं कह रहा हूं अच्छा है बुरे की बात नहीं है, बात आज संविधान का, संविधान प्रदत्त आरक्षण काटा क्यों जा रहा है, अनुसूचित जात का आरक्षण खत्म क्यों किया जा रहा है, अनुसूचित जनजात का आरक्षण जीरो पर क्यों किया जा रहा है, पिछड़े वर्गों का आरक्षण पर डकैती क्यों डाली जा रही है? मामला ये है।
एक सवाल ये था कि मदरसों को लेकर भी जो है पिछले दिनों सर्वे कराया गया, कल एक सरकार के मंत्री का बयान आया कि यहाँ पे विदेशी फंडिंग हो रही है, 4000 मदरसे बंद कर देंगे। काफ़ी उलमा नाराज़ हैं इससे।
भारतीय जनता पार्टी खुराफात के अलावा सोच ही क्या सकती है? वो किसी की बना तो सकती नहीं, बनी हुई बिगाड़ने पर जरूर तुली हुई रहती है। आरक्षण इन्होंने नहीं दिया था, आरक्षण भारतीय संविधान के माध्यम से पूर्ववर्ती सरकार ने दिया था। आज ये आरक्षण पर डकैती डाल रहे हैं, आरक्षण खत्म कर रहे हैं। और इसी प्रकार से अगर कोई ये आरोप लगाए कि संस्कृत विद्यालयों को कहीं से फंडिंग हो रही है, इस आधार पर आप खत्म कर देंगे उसकी मान्यता, आप जांच कराइए, फंडिंग है तो उसको खुलासा करिए। आरोप लगा करके किसी भी मदरसे को आप खत्म कैसे कर सकते हैं?
एक सवाल और पूछना था कि ये जो आपने कही थी रामराज की बात, शंबूक वध की बात, एकलव्य की बात कही थी, तो जयवीर सिंह है UTTAR PRADEsh सरकार में पर्यटन मंत्री हैं, उन्होंने कहा स्वामी प्रसाद मौर्य ज़ईफ़ी की तरफ बढ़ रहे हैं, उनका इलाज होना चाहिए, पैसा देने के लिए हम तैयार हैं, इस तरह की बयानबाजी उन्होंने की।
अब अगर वो अनुसूचित जाति के होते, अनुसूचित जनजाति के होते, तो पिछड़े वर्ग के होते, तो उनकी भाषा वही होती जो स्वामी प्रसाद मौर्य की है।
एक आखिरी सवाल था कि 2024 की तैयारियों को लेके क्या कुछ करेंगे? तो ये स्वामी प्रसाद मौर्य जी थे और उन्होंने तमाम बातों को लेकर जो है वो बातें कही और साफ तौर पर कहा कि आरक्षण पे जो है वो डाका डाला जा रहा है, इसलिए आवाज़ उठाने की ज़रूरत है और हम आवाज़ उठा रहे हैं। कैमरामैन श्रवण कुमार के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।